हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो video शुरू करने से पहले अगर आप मेरे channel पे नए आए हैं तो channel को प्लीज़ subscribe कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मेरी video आपको आपके पास पहुँचती रहे। तो आज मैं लेकर आई हूँ शब बारात के लिए स्पेशल चने दाल का हलवा, जो सबके घरों में बनता है और बहुत तरीके से बनता है। लेकिन मैं लेकर आई हूँ बहुत ही कम चीज़ों से, बग़ैर दूध बग़ैर खोवे का ये हलवा बन के तैयार होता है, एकदम लाजवाब, टेस्टी और दानेदार। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है चना का दाल। ये 250 ग्राम चना का दाल है। इसे मैंने सोक करके नहीं रखा है, इसे हम डायरेक्ट पकाएंगे। तो इसे मैं धो कर लाती हूँ। दो तीन पानी इसे अच्छे से हम धो लेंगे ताकि इसकी जितनी गंदगी वगैरह हो सब निकल जाए। तो मैं आपको दिखाती हूँ धो के। तो यहाँ पे मैंने धो लिया है चना दाल जो है बहुत अच्छे से मैंने साफ़ कर लिया है। तो अब मैं इसे ट्रांसफ़र करती हूँ प्रेशर कुकर में। तो यहाँ पे मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ पानी। पानी इसमें इतना डालना है कि ये सिर्फ डिप हो जाए। देखिए बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है इसमें। एक चौथाई चम्मच मैंने हल्दी डाल दिया है और एक चौथाई चम्मच मैंने डाला है इसमें नमक। क्योंकि चना का दाल बहुत ही मीठा होता है तो इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ, इससे इसको एक ब्रेक मिलेगा। नमक का टेस्ट बहुत ज़्यादा नहीं आता है इसमें, लगभग आता ही नहीं है। आप डालना चाहे तो डालें, वरना स्किप कीजिए, लेकिन डाल देंगे तो अच्छा ही रहेगा। तो यहाँ पे मैंने लिड को बंद कर लिया है। हाई फ्लेम पे एक प्रेशर आने देंगे। तो यहाँ पे हाई फ्लेम पे एक प्रेशर आ चुका है। तो अब मैंने फ्लेम को लो कर लिया है। लो फ्लेम पे घड़ी देख के हम इसे पाँच मिनट पकाएंगे। सीटी आए या ना आए, लेकिन पाँच मिनट के लिए इसे पकाना है, उससे ज़्यादा नहीं पकाना है। आँच को बिल्कुल लो कर देना है। और यहाँ पे पाँच मिनट हो चुका है तो मैंने प्रेशर को निकाल दिया है। इंतज़ार नहीं करना है कि ये खुद से निकले, वरना हमारा चना दाल जो है वो पक जाएगा। हमें इसे पकाना नहीं है। बेसिकली हम इसे एक स्टीम दे रहे हैं, इसे हम पका नहीं रहे हैं। देखिए ये दाबने पर भी दब नहीं रहा है। तो बस ऐसा ही हमें चने का दाल चाहिए। तो इसे मैं बाहर निकाल लेती हूँ। इसका पानी सब ड्रेन आउट कर लेना है। तो मैंने इसे छान लिया है। अब इसे मैं थोड़ा फैला लेती हूँ ताकि ये ठंडा हो जाए। जब ये ठंडा हो जाए तब इसका हमें इस्तेमाल करना है।
तो देखिए यहाँ पर हमारे चने का दाल जो है वो ठंडा हो चुका है। अब मैंने लिया है एक मिक्सी का जार। इस जार में मैं डालूँगी चने का दाल और इसे हम पीस लेंगे। तो दो तीन बैचेज में हम इसे पीस लेंगे। तो पीस कर दिखाती हूँ। देखिए मैंने सारे दाल को जो है वो पीस लिया है। आप देख सकते हैं ये कितना ड्राई पीस कर रेडी हुआ है। ये थोड़ा भी गीला नहीं है, बस ऐसे ही चाहिए। ये दरदरा सा पीस कर रेडी हुआ है और हाथ से छूने पर ये बहुत ही स्पॉन्जी स्पॉन्जी सा लग रहा है। इसका टेक्सचर जो है स्पॉन्जी हो चुका है। तो बस ऐसा ही हमें चाहिए। तो अब मैं ले रही हूँ एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ ये डेढ़ सौ ग्राम देसी घी है। आप वनस्पति घी में भी बना सकते हैं और अगर आप रिफाइंड तेल में बनाना चाहें तो उसमें भी बना सकते हैं, लेकिन आप आधा घी और आधा तेल को रखिएगा, पूरा तेल मत रखिएगा, उससे घी का, अरे हलवा का जो टेस्ट होता है वो अच्छा नहीं आता है। तो मैं इसमें डाल दे रही हूँ दाल जो पिसा हुआ है। अब इसकी हमें भुनाई करनी है, हमें इसे भूनना है। ये हलवा बनाने में बहुत आसान है और इसे समझना और भी आसान है। मैं जैसे जैसे बता रही हूँ स्टेप बाय स्टेप आप वैसे फॉलो कीजिए। तो इसे हमें भूनना है। तो देखिए घी जो है अच्छे से मिक्स हो चुका है दाल में हमारे, बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो बस अब हम इसे भूनेंगे। तो जब तक हमारा दाल भूनता है तब तक मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ। Instagram पे मेरा पेज है @fashion_official56। वहाँ पे बहुत सारे लेडीज़ वैरायटी मिलते हैं, lehenga, sari, suit. Festival season आ रहा है, आप शब बारात के लिए, ईद के लिए, होली के लिए आप ले सकते हैं, शादियों के लिए भी ले सकते हैं। बहुत अच्छी अच्छी वैरायटी, बहुत अच्छी क्वालिटी मिलती है। वो हंड्रेड परसेंट ट्रस्टेड पेज है। आप जाइए, मुझे फॉलो कीजिए और अपने मनपसंद ड्रेस को बाय कीजिए। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रही हूँ। तो दाल हमारा अच्छे से भुन रहा है। इसे तब तक भूनना है जब तक ये बहुत ज़्यादा दरदरा सा ना हो जाए और इसके दाने जो है लाल लाल दिखने शुरू हो जाए, तब तक हमें इसे भूनना है। कैमरे में ये दिखेगा नहीं, लेकिन इसके दाने लाल लाल हो जाते हैं तो ये बहुत अच्छा भूनता है, पकता है। तो इसे हम लगातार भून रहे हैं। तो देखिए हमारा चने का दाल जो है, देखिए वो बहुत अच्छे से भुन चुका है। इसके दाने जो हैं वो रेड रेड हो चुके हैं, लाल लाल हो चुके हैं, वो कैमरे में दिख नहीं रहा है और ये बहुत ही ड्राई हो चुका है। तो उसी कढ़ाई को मैंने ले लिया है दोबारा, मैंने इसमें से सारा दाल निकाल दिया है। यहाँ पे मैंने दो टीस्पून घी और डाल दिया है ताकि हमारी चाशनी बने इसमें, और दो छोटी इलायची डाला हुआ है मैंने फ्लेवर के लिए।
अब मैं ले रही हूँ चीनी। चीनी हमारा ये ढाई सौ ग्राम है, लेकिन मुझे इसमें डालना है साढ़े चार सौ ग्राम चीनी। देखिए, ये टोटल साढ़े चार सौ ग्राम चीनी है, यानी पाँच सौ ग्राम में पचास ग्राम कम है ये। ढाई सौ ग्राम हमारा दाल है और साढ़े चार सौ ग्राम चीनी है। अब मैं इसमें डालती हूँ पानी। तो पानी हमें मेज़र करके एक लीटर डालना है। आप इसमें पानी कम मत कीजिएगा, एक लीटर ही डालिएगा। मैं जैसा बता रही हूँ आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए, आपका हलवा जो है बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही लाजवाब बन के तैयार होगा, होगा, वो भी बिना दूध और बिना मावे के। तो आँच को हमें रखना है हाई फ्लेम पे। और मैं बता देती हूँ कि इसमें कोई हमें चाशनी नहीं बनानी। जब इसमें हाई फ्लेम पे उबाल आ जाए फिर आप इसे मीडियम कर दीजिए फ्लेम को और 10 मिनट घड़ी देख लीजिए और 10 मिनट तक इसे बॉयल होने दीजिए, इसे पकने दीजिए अच्छे से। ये पकेगा 10 मिनट तक। और इसमें मैंने ड्राई फ्रूट को ऐड कर लिया है। आप अपने पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे नारियल, काजू, बादाम, किशमिश डाला हुआ है। तो इसे मैंने मिक्स कर दिया है। अब हमें इसे पकाना है 10 मिनट मीडियम फ्लेम पे। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा डालूँगी येलो फूड कलर। तो यहाँ पे ले लिया है मैंने येलो फूड कलर। ये टोटली ऑप्शनल है, लेकिन इससे रंग और बेहतरीन आता है। आपके पास है तो डालिए, अगर आपके पास ऑरेंज कलर है तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने येलो डाला है। और अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप कर दीजिए। तो यहाँ पे हमारा चाशनी पक रहा है। तो 10 मिनट हो चुका है हमारे चाशनी को पकते हुए। तो ये रेडी है हलवा बनने के लिए। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ चने का दाल जो हमने रेडी करके रखा हुआ है। देखिए इसका टेक्सचर कितना दानेदार और बहुत ज़्यादा ड्राई हुआ है। आप भूनने में बिल्कुल भी कंजूसी मत कीजिएगा। अगर इसमें गांठें बन गई हैं चने के दाल में, आप बहुत अच्छे से नहीं भून पाए हैं, तो आप एक छन्नी लीजिएगा, उससे छान दीजिएगा और जो भी गांठें हैं वो खुल जाएंगे। खुलने के बाद आप उसे दोबारा से भूनिएगा। कभी-कभी जब हमारा चना का दाल ज़्यादा बॉयल हो जाता है तो वो भुनने के बाद वैसा ही हो जाता है, छोटे-छोटे से गांठें पड़ जाते हैं, वो कच्चा रह जाते हैं, बाकी जो है पक जाता है। तो उसके वजह से हमारे हलवा का टेस्ट एकदम ख़राब हो जाता है। तो देखिए अभी ये कितना लिक्विड ही है, लग रहा है कि ये हलवा नहीं कुछ और बन रहा है। लेकिन अब हमें इसे कंटिन्यूसली पकाना है, हिलाते हुए पकाना है इसे। तो अभी ये पक रहा है।
अब ये थोड़ा-थोड़ा गाढ़ा होने लगा है, तो हम इसे ऐसे ही पकाएंगे चम्मच को घुमाते हुए। तो देखिए ये लगभग हाफ जो है गाढ़ा हो चुका है और इसी में जो है हमारे दाल जो है वो पक भी रहा है, उसे भी पकने का टाइम मिल रहा है क्योंकि वो टोटली रोस्ट है, तो उसे भी पकने का टाइम मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है। देखिए इसका टेक्सचर कितना बेहतरीन, कितना ग्लॉसी बन के तैयार हुआ है। थिकनेस आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, आप इसे जितना भूनेंगे वो उतना ही गाढ़ा होते जाएगा, लेकिन ये कभी एक दूसरे में चिपकेगा नहीं क्योंकि हमने इसकी भुनाई बहुत अच्छे से की है, तो ये कभी नहीं चिपकेगा। अगर आप कम भूनेंगे तो वो एक दूसरे में चिपक के एक डो जैसा बन जाता है, लेकिन ये कभी नहीं चिपकेगा। देखिए कितना दानेदार, कितना शानदार हमारा हलवा बनके तैयार हुआ है। अभी मैं इसे भून ही रही हूँ। तो यहाँ पे जो हमारा हलवा है एकदम परफेक्ट बन के तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना लाजवाब हमारा हलवा बन के तैयार हुआ है। तो video आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ एक subscribe करके जाइएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और comment करके बताइएगा कि आपकी हलवा कैसी बनी। अल्लाह हाफिज़।